A bucket contains two liquids of A and B in the ratio 7 is to 5. If 9 liters of mixture is replaced by 10 liters of liquid B, the ratio of both the liquid becomes 7 is to 9. How many liters of liquid A was in the bucket? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा अगर कॉमन सेंस का यूज करोगे तो आप इजीली सॉल्व कर लोगे। ये क्लियर है? मैं आपको बताता हूँ विदाउट हैविंग एनी हेजिटेशन कैसे आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। आपको गिवन है कि किसी बकेट में दो लिक्विड है ए और बी, जिसका रेशियो आपको गिवन है सेवन इज टू फाइव। इसमें से आपने क्या किया है, नाइन लीटर मिक्सचर निकाल लिया है। तो गौर से सोचो, अगर नाइन लीटर आपने निकाल भी लिया है तो निकालने के बाद भी ए और बी का कॉन्सेंट्रेशन कितना रहेगा, वो तो अभी भी सेवन इज टू फाइव ही रहेगा। इसको ऐसे समझो, मान लो आपने एक कप चाय बनाया है जिसमें कुछ अमाउंट ऑफ मिल्क है और कुछ अमाउंट ऑफ पानी है। अगर उस बने हुए चाय में से थोड़ा सा चाय दूसरे कप में डाल दोगे तो ओरिजिनल चाय में क्या कॉन्सेंट्रेशन चेंज हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं, वो अभी भी उतना ही रहेगा। तो नाइन लीटर मिक्सचर निकालने के बाद अभी भी ए और बी का रेशियो सेवन इज टू फाइव रहेगा। नाउ कॉन्सेंट्रेशन में चेंज कब होगा? जब आप इसमें ten litres of B add कर दोगे। ये क्लियर है? तो सपोज आपने ten litres of B add कर दिया, तो अब ए और बी का रेशियो क्या हो गया है, वो हो गया है बच्चों सेवन इज टू नाइन। तो यहाँ पे ए के कॉन्सेंट्रेशन में तो कोई चेंज नहीं हो रहा है, सेवन यूनिट यहाँ पे था तो सेवन यूनिट यहाँ पे भी है। यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन किसका चेंज हो रहा है, बी का हो रहा है। वो पहले फाइव यूनिट था, वो अब नाइन यूनिट हो गया है। तो इसमें कितने का चेंज है, इसमें चेंज है फोर यूनिट का। और उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन था, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल था टेन लीटर्स ऑफ बी। तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, सिंपली टेन डिवाइडेड बाई फोर और ये litre, that imply two point five litre. It means जब ए और बी का कॉन्सेंट्रेशन सेवन इज टू नाइन है, उस केस में वन यूनिट का वैल्यू कितना है, वो है टू पॉइंट फाइव लीटर। ये समझ में आया बच्चों? तो यहाँ पे टोटल वॉल्यूम कितना है, ये सेवन और ये नाइन, दैट इंप्लाई सिक्सटीन यूनिट। तो टोटल सिक्सटीन यूनिट का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, सिंपली सिक्सटीन into two point five, that imply forty litre. तो ये जो फोर्टी लीटर मिक्सचर है वो सेकेंड केस के बाद है। तो फर्स्ट केस में टोटल वॉल्यूम कितना होगा, आप निकाल रहे थे नाइन और फिल कर रहे हो टेन, तो जो इनिशियल वॉल्यूम होगा वो फाइनल वॉल्यूम से एक लीटर कम होगा। तो इनिशियल वॉल्यूम कितना हो जाएगा, जो शुरू का वॉल्यूम है वो हो जाएगा कितना, Simply 40 minus one that imply 39 litre. और उसमें इनिशियल रेशियो कितना है, सेवन इज टू फाइव। तो आपको ए का वैल्यू निकालना है, तो ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, टोटल सेवन डिवाइडेड बाई ट्वेल्व और इंटू थर्टी नाइन। थ्री से ये फोर और थ्री से ये थर्टीन, तो ये वैल्यू कितना आएगा, ये आ जाएगा नाइन्टी वन अपॉन फोर। तो सिंपली ये वैल्यू आएगा twenty two point seven five litre और यही आपका होगा आंसर। सो आई होप ये आपको समझ में आया होगा। So thanks for watching the video. If you like the video do subscribe the channel and share the channel with your friends.